हेलो दोस्तों दोस्तों अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था कि उत्तराखंड के नैनीताल ज़िले में एक युवक था सूरज, उसका एसएससी जीडी का फिजिकल 16 अगस्त को था आईटीबीपी कैंप में। तो दोस्तों उसने अपना फिजिकल पास कर लिया था और फिजिकल पास करने के बाद किसी बात को लेकर के आईटीबीपी कैंप के कुछ अफसर्स के साथ उसका झगड़ा हो गया था और झगड़ा होने के कुछ देर बाद वो वहाँ से गायब हो गया और उसके दो दिन के बाद यानी 18 अगस्त की शाम को उसका शव बरामद किया गया था आईटीबीपी कैंप के आसपास झाड़ियों में से। तो दोस्तों उसके जितने भी सपोर्टर्स थे, जितने भी परिवार वाले थे, सबने ये शक जताया था कि हो सकता है कि आईटीबीपी कैंप के अफसर्स ने ही उसकी हत्या की हो, लेकिन वो प्रूफ नहीं हुआ था। उसके बाद दोस्तों जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी यही कहा गया कि हाँ, सूरज की हत्या की गई है, लेकिन किसने की है वो नहीं पता चला। उसके बाद दोस्तों कार्रवाई की गई, पुलिस ने अपना कार्रवाई की और उसकी जो रिपोर्ट है वो भी आ गई। तो ऐसे में दोस्तों आईटीबीपी कैंप के तीन अफसर्स को गिरफ्तार किया गया है उसके मर्डर केस में। अब दोस्तों ये जो न्यूज़ है ये आज की यानी 27 अगस्त की अमर उजाला की न्यूज़ है, तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये पूरी न्यूज़ मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। आईटीबीपी में भर्ती के लिए नानक मत्ता से आए युवक सूरज की हत्या के बहुचर्चित मामले का पुलिस ने सोमवार को खुलासा कर दिया है। हत्या के आरोप में पुलिस ने आईटीबीपी के तीन कर्मियों को गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश करने के बाद जेल भेज दिया है। हत्याकांड के खुलासे के बाद परिजनों और ग्रामीणों ने आईटीबीपी मेन गेट पर चल रहा धरना प्रदर्शन खत्म कर दिया है। वे पाँच लाख मुआवजा और परिवार के एक सदस्य को सरकारी नौकरी की मांग कर रहे हैं। सोलह अगस्त को नानक मत्ता के सूरज सक्सेना उम्र 24 वर्ष, पुत्र ओम प्रकाश सक्सेना आईटीबीपी बटालियन हल्दूचौड़ में भर्ती होने आया था। 18 अगस्त को उसका शव आईटीबीपी परिसर के झाड़ियों से मिला था। शव मिलने के बाद लालकुआ नानकमत्ता से लेकर हल्द्वानी तक खूब हंगामा मचा था। परिजनों ने आईटीबीपी के कर्मियों पर सूरज की हत्या का आरोप लगाया था। परिजन और ग्रामीण हत्यारोपियों की गिरफ्तारी की मांग पर सड़क पर उतर आए थे। इसके बाद पुलिस ने आईटीबीपी के अज्ञात कर्मियों के खिलाफ केस दर्ज किया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में सूरज की पीठ, कमर समेत छह जगह चोट के निशान मिले। रिपोर्ट आने के बाद रविवार को पुलिस ने आईटीबीपी के भर्ती बोर्ड से जुड़े 18 सदस्यों से पूछताछ की। इसके बाद पुलिस ने तीन कर्मियों को गिरफ्तार कर लिया। एसएसपी सुनील कुमार मीणा ने गिरफ्तारी की पुष्टि की है। जांच में यह पाया गया कि सूरज ने आ, तीनों ने सूरज की बुरी तरह से पिटाई की थी। अर्धसैनिक बल से जुड़ा होने के कारण आ, पुलिस अधिकारी इस मामले से मतलब खुल के नहीं बोल पा रहे हैं, लेकिन जब जनता अड़ी तब करनी पड़ी उनको गिरफ्तारी। तो दोस्तों यहाँ पर जो फाइनल फैसला है वो आ चुका है और तीन कर्मचारियों को यहाँ पर गिरफ्तार कर लिया गया है।